ये आप यहाँ पर देख सकते हो कक्षा दसवीं विज्ञान अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 2021-2022 Mp Board का यहाँ पर क्वेश्चन पेपर अर्धवार्षिक का मेरे पास रखा हुआ है। लेकिन
पढ़ाई में यदि आपको कोई भी कॉन्सेप्ट समझना है, आपका कोई भी डाउट हो, बोर्ड एग्जाम जेई नीट के लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है फिलो एप्लीकेशन। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपको भारत देश के बेस्ट टीचर आपको इसमें समझाएंगे। किसी भी क्वेश्चन की आप इसमें फ़ोटो खींचिए और फ़ोटो खींचने के बाद आपको उसका तुरंत वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, जो कि पूरे भारत देश के बेस्ट टीचर के माध्यम से आपको मिलेगा। तो अभी जाइए और डाउनलोड कीजिए।
लेकिन बच्चों, ये पूरा पेपर मैं आपको यहाँ पर दिखा नहीं सकता, पेपर मैं आपको दिखाऊंगा तो फिर दिक्कत बन जाएगी। तो बच्चों मैं क्या करूँगा, मैं इसके लिए आप देख सकते हो कक्षा दसवीं की यहाँ पर विज्ञान की मेरे पास यहाँ पर गाइड है। आपका चैप्टर जो वन है, चैप्टर वन का नाम यहाँ पर आपका क्या आप देख सकते हो, चैप्टर वन का नाम है आपका रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। इस अध्याय से अर्धवार्षिक परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं उसका पूरा का पूरा वीडियो सॉल्यूशन समझा करके मैं आपको यहाँ पर दूंगा, जिससे आपकी पूरी की पूरी अर्धवार्षिक परीक्षा में पूरी फुल तैयारी हो जाएगी। तो बच्चों अभी हम पढ़ेंगे कक्षा दसवीं की विज्ञान का अध्याय एक रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो चलिए बच्चों इसको हम शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए ये वाला क्वेश्चन इसका आप तैयार कर लीजिए। ये वाला जो क्वेश्चन है आप देख सकते हो अर्धवार्षिक में तो आया है, लेकिन इसके साथ साथ सन 2020 में भी आया है। ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए। क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पर क्या है आपका क्वेश्चन, यहाँ पर आपका है वायु में, वायु में मतलब हवा में जलाने से पूर्व मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है। जब आप मैग्नीशियम की जब रबड़ को आप जलाते हो, मैग्नीशियम के रिबन को जब आप जलाते हो तो उसको हवा में जलाने से पहले उसको साफ क्यों कर लिया जाता है, यह प्रश्न आपका सन 2020 में पूछा जा चुका है। तो देखिए मैग्नीशियम रिबन के ऊपर एक धुंधली मैग्नीशियम ऑक्साइड अक्षारक परत जम जाती है। जो मैग्नीशियम की जो रिबन रहती है उस रिबन के ऊपर क्या होता है कि एक परत जम जाती है, एक परत जम जाती है। किसकी परत जम जाती है? मैग्नीशियम ऑक्साइड की परत जम जाती है, जो, जो वायु में मैग्नीशियम को जलने नहीं देती। इसलिए उसको जब हम साफ करते हैं रगड़ करके तो वो जो परत उसके ऊपर जम जाती है वो परत वहाँ से हट जाती है, और जब वो परत वहाँ से हट जाती है तो फिर मैग्नीशियम रिबन जल जाती है। मैग्नीशियम रिबन के ऊपर एक धुंधली मैग्नीशियम ऑक्साइड की आरक्षक परत जम जाती है। ठीक है, उसे हटाने के लिए वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ किया जाता है, क्योंकि ये जो आरक्षी परत होती है मैग्नीशियम को ऑक्सीजन से क्रिया करने से रोकती है। ये जो आरक्षी परत होती है ये परत क्या करती है, जो मैग्नीशियम होता है उसको ऑक्सीजन के साथ क्रिया नहीं करने देती है और उसको ऑक्सीजन के साथ क्रिया करने से रोकती है। तो बच्चों आप इसको याद कर लीजिए, very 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 I M P paper में आएगा बिल्कुल। ठीक है, इसको आप अब भी तैयार कर लीजिए। ठीक है बच्चों, आपको मैं बताना चाहता हूं देखिए यहाँ पर आपका अगला क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए। ये क्वेश्चन भी very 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 IMP question है, सन 2020 में आ चुका है। किस पदार्थ एक्स के विलयन का उपयोग सफेदी करने के लिए किया जाता है? किस पदार्थ का उपयोग सफेदी, सफेदी का करने का मतलब जो होता है, आप अपने कमरे में जो रंग पोतते हैं उसमें किसका उपयोग करते हैं सफेदी करने के लिए? चूना का करते हैं, है ना, चूना करते हैं ना। पदार्थ एक्स का नाम और उसका सूत्र लिखिए, है ना, एक्स के जल के साथ अभिक्रिया लिखिए। तो देखिए पदार्थ एक्स का नाम है कैल्शियम ऑक्साइड, एक्स का सूत्र होता है सी ए ओ, इसको देहाती भाषा में चूना कहते हैं, ठीक है। चूना का उपयोग सफेदी करने के लिए करते हैं, इसका सूत्र होता है सी ए ओ। इसको पढ़ेंगे कैसे, सी ए का मतलब होता है कैल्शियम और ओ का मतलब होता है ऑक्साइड, तो सी ए हो गया आपका कैल्शियम और ओ हो गया आपका ऑक्साइड, तो कैल्शियम ऑक्साइड ये पदार्थ का नाम होता है आपका कैल्शियम ऑक्साइड। और पदार्थ एक्स का आपका सूत्र होता है सी ए ओ, सी ए ओ मतलब सी ए मतलब हो गया कैल्शियम और ओ यानी हो गया आपका ऑक्साइड, ठीक है। सी ए मतलब कैल्शियम और ओ यानी हो गया यहाँ पर आपका oxide, calcium oxide. Calcium oxide का उपयोग यहाँ पर सफेदी करने के लिए किया जाता है। किसका उपयोग? कैल्शियम ऑक्साइड का उपयोग सफेदी करने के लिए करते हैं। अब पदार्थ एक्स की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए, मतलब चूना की कैल्शियम ऑक्साइड चूना की जल के साथ अभिक्रिया, तो ये हो गया आपका सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड, इसकी हमने जल के साथ यहाँ पर क्रिया करवा दी, एच टू के साथ हमने क्रिया करवा दी। तो जब चूना को, जब चूना को जब हम पानी में घोलते हैं तो बुझा हुआ चूना बनता है और बाल्टी गर्म हो जाती है, मतलब बाल्टी से ऊष्मा निकलती है। तो C A O plus H two से बन जाएगा आपका सी ए ओ एच ट्वाइस। यहाँ पर एक कैल्शियम है, यहाँ पर भी एक कैल्शियम है, ऑक्सीजन एक और एक दो है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हो गए, दो हो गए। हाइड्रोजन भी यहाँ पर दो है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हो गए, यहाँ पर आपके दो हो गए, ठीक है। ये क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए, ठीक है बच्चों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अगला क्वेश्चन बच्चों ये वाला भी आप तैयार कीजिए स्पीड में, स्पीड में आप तैयार कर लीजिए अगला क्वेश्चन। जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? जब लोहे की कील को, जो लोहे का जो खीला होता है, है ना, जब लोहे के खीले को जब हम कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं तो विलयन का रंग बदल जाता है। बच्चों एक विलयन होता है, एक लिक्विड होता है, वो नीले रंग का होता है। वह कौन से रंग का होता है? नीले रंग का होता है। लेकिन जैसे उसमें हम लोहे की जो खील होती है उसको जैसे हम उसमें डुबाते हैं तो नीले रंग का जो विलयन हो जाता है वो हरे रंग के विलयन में बदल जाता है। तो क्यों बदलता है? तो देखिए, जब लोहे की, जब लोहे की कील को, जब लोहे की कील को, लोहे का सूत्र होता है एफ ई, एफ ई मतलब होता है आयरन, जिसको हम लोहा भी कहते हैं। जब लोहे की कील को मतलब एफ ई को कॉपर सल्फेट के नीले घोल में डूबते हैं, copper sulphate C U S O four के नीले विलयन में डुबाया जाता है। जब लोहे की कील एफ ई को copper sulphate C U S O four के नीले विलयन में डुबाया जाता है, है ना, जब लोहे की कील, यहाँ पर आप देख सकते हो लोहा की कील हो गई आपकी एफ ई, लोहे की कील आपकी क्या हो गई, एफ ई हो गई। इसको अपन कॉपर सल्फेट के घोल में डोबते हैं, copper sulphate C U S O four, copper sulphate के विलयन में जब इसको अपन डुबाते हैं, डुबाते हैं, है ना। जब लोहे की कील एफी को कॉपर सल्फेट के विलयन में अपन डोबते हैं तो लोहा कॉपर सल्फेट के घोल से कॉपर को विस्थापित कर देता है। तो जो लोहा एफी जो होता है वो कॉपर सल्फेट के घोल में से कॉपर सीयू को विस्थापित कर देगा, मतलब इसको वो यहाँ से भगा देगा, है ना, और खुद उसके स्थान पर बैठ जाएगा। तो आप देख सकते हो कॉपर सल्फेट में से इनने कॉपर को अलग निकाल दिया और खुद कॉपर के स्थान पर आकर चला गया, कॉपर के स्थान पर आकर के बैठ गया, है ना। लोहा चला गया कॉपर के स्थान पर और एसओ फोर का हो गया एसओ फोर, है ना। विस्थापित करने का मतलब होता है इसने इसको हटा दिया और खुद उसका स्थान ग्रहण कर लिया, तो एफ ई एस ओ फोर बन गया, F E S O four बन गया और कॉपर यहाँ से अलग हो गया। तो आप देख सकते हो कॉपर सल्फेट का जो नीला विलयन था वो हरे विलयन में बदल गया, ठीक है, ठीक है। तो जो लोहा जो होता है कॉपर सल्फेट के विलयन में से कॉपर को विस्थापित कर देता है और F E S O four, F E मतलब फेरस और एस ओ फोर मतलब सल्फेट, फेरस सल्फेट का हरा विलयन बनाता है। इस कारण विलयन का जो रंग होता है वो बदल जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो इस कारण विलयन का रंग क्या होता है, बदल जाता है। <coughs> आप इस क्वेश्चन को भी जल्दी से जल्दी आप याद कर लीजिए, ठीक है। Very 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 important question है चैप्टर वन के, ठीक है बच्चों। जितने क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको सिर्फ उतने ही पढ़ना है, उसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। जितने क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा इसके विज्ञान के आपके एक ही वीडियो नहीं आएंगे, विज्ञान के आपके बहुत सारे वीडियो आएंगे। जितने क्वेश्चन मैं आपको विज्ञान के समझाऊंगा, अगर आपने विज्ञान के उतने क्वेश्चन याद कर लिए बच्चों, आपकी इजी सत्तर में से साठ में से ऊपर नंबर दिलवाने की गारंटी आपको हम आपके अमन भैया लेते हैं, ठीक है। मैं अमन साहू गारंटी लेता हूँ, आपको ऊपर नंबर दिलवाऊंगा। ये क्वेश्चन तैयार कर लीजिए, ठीक है। अभ्यास का है, संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं? संतुलित रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं? रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक होता है? तो देखिए, संतुलित रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण, ठीक है, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारक एवं उत्पादों के कुल द्रव्यमान समान हो, अर्थात अभिक्रिया के पहले एवं उसके पश्चात तत्व के परमाणु की संख्या समान हो, तो वह संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक रासायनिक समीकरण दिया गया है, ठीक है, है ना। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक समीकरण में, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारकों, ये जो अभिक्रिया में भाग लेते हैं इनको हम अभिकारक कहते हैं, और ये कहलाते हैं उत्पाद, जो अभिक्रिया में बनते हैं उसको हम उत्पाद कहते हैं। अभिकारकों का कुल द्रव्यमान मतलब कुल वजन उत्पादों के कुल द्रव्यमान के बराबर हो, ठीक है। अभिकार, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पादों के कुल द्रव्यमान के बराबर हो, अर्थात अभिक्रिया होने के पहले पर प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या अभिक्रिया होने के बाद के प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या के बराबर हो। जैसे अभिक्रिया होने के पहले यहाँ पर कॉपर एक ही है और अभिक्रिया होने के बाद भी यहाँ पर कॉपर एक है। अभिक्रिया के होने होने के पहले भी यहाँ पर एफ ई एक है और अभिक्रिया होने के बाद भी यहाँ पर एफ ई एक है। अभिक्रिया होने के पहले यहाँ पर सल्फर एक है, अभिक्रिया होने के बाद भी यहाँ पर सल्फर एक है। अभिक्रिया होने के पहले यहाँ पर ऑक्सीजन चार है और अभिक्रिया होने के बाद भी ऑक्सीजन यहाँ पर चार। तो इसको हम कहेंगे संतुलित रासायनिक समीकरण, जिसमें बराबर के, जिसमें तीर के निशान के इस तरफ पूरे परमाणु और तीर के निशान के उस तरफ के पूरे परमाणु बराबर हो, उसको हम संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। फिर से समझ लीजिए, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारकों का कुल वजन, अभिकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पादों के कुल द्रव्यमान, उत्पादों के कुल वजन के बराबर होता है। फिर से मेरे साथ बोलिए, जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पादों के कुल द्रव्यमान के समान हो, अर्थात अभिक्रिया के पहले, अभिक्रिया के पहले, अर्थात अभिक्रिया के पहले प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या और अभिक्रिया के बाद प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या बराबर बराबर हो, है ना। अभिक्रिया के पहले प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या और अभिक्रिया के बाद प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या बराबर हो, तो उसको हम संतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। ठीक है, यहां पर भी यही लिखा हुआ है, जिस रासायनिक समीकरण में अभिकारक एवं उत्पादों के कुल द्रव्यमान समान हो, है ना, जिस रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों एवं उत्पादों का कुल द्रव्यमान समान हो एवं अभि एवं अर्थात अभिक्रिया के पहले एवं उसके पश्चात प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या समान हो, अर्थात अभिक्रिया के पहले प्रत्येक प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या और अभिक्रिया के बाद प्रत्येक तत्व के परमाणु की संख्या समान हो, ठीक है, तो वह संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाता है। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के परिपालन के लिए रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्या है, आवश्यक होता है। आप यहाँ पर देख सकते हो, आवश्यक होता है। ये question very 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 important question है, आप यहाँ पर देख सकते हो बच्चों। देखिए बच्चों, आपको पेपर में समीकरण संतुलित करने के लिए आता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, क्वेश्चन यहाँ पर आपका लिखा है <coughs> प्रश्न क्रमांक छः, निम्नलिखित समीकरणों को संतुलित कीजिए। यहाँ पर आपको चार समीकरण दिए गए हैं और इन समीकरणों को आपको संतुलित करना है। ये असंतुलित, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हाइड्रोजन एक है और यहाँ पर दो है, और यहाँ पर हाइड्रोजन कितने हैं, यहाँ पर दो और एक तीन हाइड्रोजन है, बरा, और यहाँ पर कितने हाइड्रोजन है, यहाँ पर दो ही हाइड्रोजन है, है ना। यहाँ पर कैल्शियम कितने हैं, है ना। तो इसको संतुलित करने के लिए यहाँ पर आपको आता है। खैर संतुलित करना मैं आपको बाद में सिखाऊंगा, है ना। वैसे वीडियो बनाऊंगा, आप देख सकते हो मेरे चैनल पर। हालांकि थोड़ा ले, थोड़ा टाइम लग जाएगा, मैं बाद में सिखाऊंगा, है ना, ठीक है। अभी आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ लीजिए जो पेपर में आ सकते हैं, क्योंकि अभी अब हमारे पास समय कम है, है ना।
देखिए आपके यहाँ पर अगला क्वेश्चन है बच्चों, ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहा जाता है, उदाहरण दीजिए। अथवा ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया को परिभाषित कीजिए। ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, इसको परिभाषित कीजिए। ये पेपर में आ चुका है, 2019 में भी आया, 2020 में भी आया बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अर्धवार्षिक परीक्षा में भी देखने के लिए मिलेगा। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्षेपी का मतलब होता है बाहर निकलना, क्षेपी का मतलब होता है बाहर निकलना, और शोषी का मतलब होता है शोषण कर लेना, मतलब खींच लेना, मतलब अब शोषण कर लेना। तो क्षेपी का मतलब होता है बाहर निकलना, ऊष्मा क्षेपी मतलब ऊष्मा का क्षेपी होती है, ऊष्मा बाहर निकलती है, है ना। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक अभिक्रिया में उत्पादों के साथ उत, है ना, उत्पाद, ये अभिकारक होते हैं और इस तरफ उत्पाद होते हैं, उत्पाद के साथ ऊष्मा भी निकलती है, उत्पाद तो बनता है लेकिन उत्पाद बनने के साथ साथ आग भी निकलती है, ऊष्मा भी निकलती है, वह ऊष्मा क्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। जैसे कि सी एच फोर ये मेथेन गैस होती है, आपके घर में जो सिलेंडर होता है उसी वही वाली जो गैस होती है, और जब ये जो गैस जब जलती है, कोई भी चीज़ कब जलती है, जब वो ऑक्सीजन से क्रिया करती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर methane gas C H four methane gas यहाँ पर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ओ टू से यहाँ पर क्रिया कर रही है, मतलब जल रही है। तो जलने के बाद क्या निकलता है, धुआँ निकलता है। धुआँ निकलता है मतलब सी ओ टू कार्बन, सी यानी कार्बन, दो यानी डाई, ओ यानी ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ पर बन रही है और यहाँ पर जल बाष्प निकल रही है और साथ में आग जलती है जिस पर हम खाना बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ऊर्जा बाहर निकल रही है, ऊर्जा उत्पन्न हो रही है, ऊर्जा बाहर निकल रही है, मतलब ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ठीक है। तो समीकरण भी आपको लिख करके आना है, आप समीकरण को लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ है ना। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में, जिस रासायनिक अभिक्रिया में उत्पादों के साथ, उत्पाद निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी निकलती है, क्या निकलती है, ऊष्मा या ऊर्जा भी बाहर निकलती है, वह ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। वह क्या कहलाती है, ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। तो ये जो अभिक्रिया इसको हम कहेंगे ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया, क्योंकि यहाँ पर उत्पाद बन रहा है और उत्पाद बनने के साथ साथ यहाँ पर ऊर्जा यानी ऊष्मा भी यहाँ पर क्या हो रही है बच्चों, बाहर निकल रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो, तो इसको हम कहेंगे ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया। अगली बच्चों यहाँ पर आपकी ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया, आप यहाँ पर देख सकते हो ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, जिस रासायनिक अभिक्रिया में बच्चों ऊष्मा का अवशोषण होता है, वह ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है, है ना, वह ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में, इसका एग्जाम्पल ये वाला मत लिखना, ये वाला एग्जाम्पल आपको टफ पड़ेगा। तो ऊष्मा शोषी के लिए आप ये वाला एग्जाम्पल लिख सकते हो। ये जो एग्जाम्पल है ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया का एग्जाम्पल है, ठीक है।
ये वाला समीकरण आप लिख दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर ये संगमरमर का पत्थर है। संगमरमर का जो पत्थर होता है उसको हम कहते हैं C A C O three. C A का मतलब होता है कैल्शियम और सी ओ थ्री को पढ़ते हैं कार्बोनेट, है ना। तो इस, इसको अपन क्या करते हैं, ये चूना पत्थर होता है। ये क्या होता है, चूना पत्थर होता है। इसको ऊष्मा देना पड़ता है, है ना। तो इस, इस तो ऊष्मा अपन ने इसको दी, इसको अपन ने भट्टी पर अपन ने गर्म करे। तो जब इस कैल्शियम कार्बोनेट के पत्थर को जब अपन भट्टी पर गर्म करते हैं, जब इस पत्थर को ऊष्मा दी जाती है, तो ऊष्मा देने से क्या होता है बच्चों, ये पत्थर जो होता है इससे धुआं, किसी भी चीज़ को गर्म करते धुआं निकलता है। धुआं निकलता है मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकल जाती है। तो यहाँ से एक कार्बन बाहर निकल गया और तीन ऑक्सीजन में से दो ऑक्सीजन बाहर निकल गए। तो यहाँ पर सिर्फ एक कैल्शियम बचा और कार्बन तो बाहर निकल गया और तीन ऑक्सीजन में से दो ऑक्सीजन भी बाहर निकल गए। तो यहाँ पर सिर्फ एक ऑक्सीजन बचा, मतलब यहाँ पर चूना बन जाता है, सी ए ओ चूना बन जाता है, ठीक है। चूना पत्थर को अपन गर्म करते तो चूना बन जाता है। तो इस अभिक्रिया को आप देखोगे तो इस अभिक्रिया में ऊष्मा बाहर से दी गई है, है ना, और जो अपन ने बाहर से ऊष्मा दी है उसको इसने अवशोषित कर लिया है। तो जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, अरे भैया जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा सोख ली जाती है, ऊष्मा का अवशोषण होता है, उसे ऊष्मा क्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। परिभाषा आप यहाँ लिखोगे, जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है वह ऊष्मा शोषी रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, इतने क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिए, अगला वीडियो आपको जल्द ही मिलेगा। और Bhartiya Sher 10th board में अर्धवार्षिक परीक्षा कक्षा दसवीं विज्ञान की प्लेलिस्ट बनी हुई है। इसके पहले मैंने अध्याय छः पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। उससे उसके कौन कौन से क्वेश्चन पेपर में आने वाले मैंने वो बता दिया हूँ, ठीक है। अध्याय का वीडियो भी उसी प्लेलिस्ट में आपको डाल दिया जाएगा। उस प्लेलिस्ट में आप जाइए, जितने भी वहाँ पर वीडियो डले हैं पूरे के पूरे वीडियो को वॉच कीजिए और अपनी तैयारी कीजिए बच्चों, है ना। पेपर वेपर बिल्कुल लीक नहीं हुए हैं, लीक के चक्कर में रहोगे बच्चों फेल हो जाओगे, है ना। इसलिए पूरी पूरी तैयारी करेंगे। और चिंता क्यों करते हो, आपके पास एक दिन का पूरा गैप का समय है, मैं आपकी पूरी पूरी फुल तैयारी करवाऊंगा। इस चैनल से जुड़ जाइए, इस चैनल पर आपको कक्षा दसवीं अर्धवार्षिक परीक्षा की पूरी तैयारी करवाई जाएगी, Mp Board हिंदी मीडियम और वार्षिक परीक्षा की पूरी फुल तैयारी करवाई जाएगी। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।